हेलो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कीजिए टेक्नोलोजिस प्लस चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ले टेस्ट और टेक्नोलोजिस भरी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए तो चलिए सुरू करते हैं यह देखिए गाइस यह हमारा पीछे का पार्ट है जिसमें हम और यह देखिए बोड़ी वाइंटिंग की हुई बोड़ी है जिसको हम इसके उपर ऐसे रख देंगे केपल वाले भाग को दोस्तों उपर रखेंगे आगे वाले पास्ट को नीचे अजिए देखिए हम थोड़ा मार के इसे हम बिठा देंगे यह देखिए यह रहा हमारा रोटर कि इसको इस पर हम थोड़ा सा ओयल लगा देंगे थोड़ा सा कपड़ा मार के इस पर हम थोड़ा ओयल लगा देंगे दोस्तों और यह देखिए इसको हमने बोड़ी में डाल दिया और यह कुछ इस तरह से दिखता है अब हम पीछे वाले टफ को जिसको हम सिंगल कोलर भी बोलते हैं उसको इसके उपर हम लगाएंगे बोड़ी के उपर फिट करेंगे यह देखिए हमारा पीछे काट अफ है इसको हम सिंगल कोलर भी बोलते हैं इसके अंदर देखिए हम केबल कैसे अंदर से डाल के इसको हम बोड़ी के उपर फिट करेंगे इसके उपर हम थोड़ा मार देंगे इसे थोड़े से ताकि हमारा बैठ जाए इच्छी तरह से यह देखिए पीछे का टाफ हमारा कुछ इस तरह से दिखता है और इस सरीय की मदद से हम इस दोनों टाफ को बोड़ी से जोड़के अच्छे से टाइट कर देंगे इस देखिए दोस्तों इसमें चार सरीय आएगा और आठ नुट आएंगे इसको हम बोड़ी से अच्छी तरह से जोड़ेंगे जोड़का इस रिंच पाना की मदद से इसको हम फूल टाइट कर देंगे दोस्तों अब हम दूसरे श्टट को भी इसी प्रकार से फूल टाइट करेंगे अब हम दोस्तों प्रकार से जोड़ी आएट करेंगे इस तरिया के दोनों बोल्ट को दो पाने की मदद से फुल टाइट कर देना है दोस्तों कि देखिए हम तीसरा हरिया भी इसमें लगा रहे हैं इसको भी हमको फॉल टाइट कर देना है यह कुछ इस तरह से हमारी मोटर दिखेगी दोस्तों यह देखिए मेरे हाथ पर रही बेरिंग की बेरिंग की चावी जो जिससे बेरिंग घुमता है यह हमारे रही बेरिंग इसको हम रोटे को उपर लगा देंगे और हम देखते हैं कि मोटर फ्री हैं और यह इसको बोलते हैं उंधा चकनट यह हमारा हर बोल्ट की अपे इच्छा उल्टा जड़ता है देखे हम कैसे उल्टा इसको चढ़ा के यह दोस्तों सीधा नहीं चड़ेगा यह उल्टा ही रहेगा उल्टा ही चड़ेगा इसको हम चेनी की मदद से फूल टाइट कर देना है ताकि हमारी बेरिंग बाहर ना निकले वेज़ा तबस्तों चड़ेगा और उल्टा ही टाइट होगा क्योंकि हमारी भी बेरिंग उल्टा गूमती है अगर यह ना सिधा रहेगा तो अमारा ना खुल भी इसे लिए इसमें रहु लिदा आटगा घालए यह देखिया मारह आगे काट आसफ है इस अधी ते हैवे । मैंने हाथ में आप reckलर रखी है है अबबनार टावी अब ये अधूर मरा इंपिलर एब जो कि इसका हम ऐशे ठीट कर देंगे और यह मैंने नट और वाइसर लगा दिया इस पर अब इंपिलर को हमें फुल टाइट कर देना है कि देखें पायने की साथ से इसको फुल टाइट कर देंगे इसको फुल टाइट करना है दोस्तों ताकि इंपिलर का नट है वो खुले नहीं कि हमने फॉल टाइट कर दिया है इसको यह केसिंग जिसको इसके उपर से हमको लगाना है यह देखिए हम कुछ ऐसे इसको लगा देंगे कि यह रहाओ बॉल्ट जो केसिंग को टाइट करने में हमारी मदद करेगा इससे हम आगे के टॉफ को केसिंग से फॉल टाइट कर देंगे यह देखिए कुछ इस तरह से हमें इस बॉल को केसिंग से और आगे के टफ डॉबल कुलर से इसको जोइंट करना है और इसको भी हम पाने से फॉल टाइट करना है पाने से फॉल टाइट करना है और इस फीचे के टप में हमें बेरिंग का कवर लगाना है जिसको हम यहां पर टोपा भी बोलते हैं यह थ्रश्ट बेरिंग का कवर है इसको हम इस तरह से लगा कि इसको भी हमें बोल से टाइट कर देना है इसको अच्छे से टाइट कर देना है दोस्तों और यह देखें दोस्तों यह रहे हमारी केबल की डटी इसको हम केबल पैकिंग भी बोलते हैं इसको डाल के बड़ी होल में डाल लगा देंगे जिससे की हमारी मोटर के अंदर कुछ ऐसी वस्तू ना जा सके जिससे मोटर की बेरिंग और बूस्टिंग को आनी पहुंचे जैसे मिट्टी यह देखें को इस होल में हम पर रेती बालू मिट्टी जैसे वस्तू जा सकते हैं अंदर जिससे हमारी बेरिंग और बूस्टिंग को उतार देंगे और हमारी मोटर को नुक्सानी पहुंचे के और यह डटी ना निकले इसके लिए इसके उपर हम इस प्लास्टिक की के बलको फ्लाच को के बलको फ्लाच बोलते हैं इसको इसको ऐसे लगा कि यह दो पॉल इसमें लगा के टाइट कर देंगे और यह देखी दोस्तों यह हो गई हमारी open world बंडूबी मोटर के फिटिंग तो कैसी लगे आपको यह वीडियो अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करना शेयर करना कमेंट करना और सब्सक्राइब करना अगर अच्छी लगे तो अच्छी ना लगे तो डिसलाइक करना जो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों ताकि मैं रोजाना इसी वीडियों